हलो दोस्तों गुड मॉनिंग तो आज है 28 सेटेंबर यानि 28 सेटेंबर 2023 है तो आज का क्या-क्या करेंट अफेयर वन सकता है चलिए इस वीडियो के मादम से देख लेते हैं तो इसमें क्वेस्टन पहला है हमारा हाल ही में किस राजे सरकार ने प्राकृति खेती खुशहाल किसान योजना PK-3Y को बढ़ावा देने के लिए मोबाइल वैन कारेकरम सुरू किया है तो कौन किया है एंसर हो जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश जो हिमाचल प्रदेश है हिमाचल प्रदेश द्वारा प्राकृति खेती खुशहाल किसान योजना के लिए मोबाइल वैन कारेकरम का शुभरम किया गया है एंसर हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा तो कोशन दूसरा देख लेते हैं प्रदेशन दूसरा हमारा हाल ही में किस राज सरकार किस राज में पहला लाइट हाउट उत्सव शुरू हुआ है तो किस राज में हुआ है गोवा राज में हुआ है ठीक है गोवा राज में क्या हुआ है पहला लाइट हाउट उत्सव शुरू हुआ है गोवा राज में ठीक है राइट एंसर हो जाएगा गोवा राज कोशन अगला देख लेते हैं हाल ही में किस अभिनिता को सत्य जीत रे फिल्म एंड टेली विजन इंसिटूट के गवर्निंग काउंसलिंग के अध्यक्स के रूप में नामित किया गया है तो किसको नामित किया गया है आपका राइट एंसर हो जागा सुरेश वोपी को जो सत्य जीत रे है सत्य जीत रे हैं देख सकते हैं सत्य जीत रे फिल्म एंड टेली विजन इंसिटूट के गवर्निंग काउंसलिंग के अध्यक्स के रूप में नामित किया गया है किसको सुरेश वोपी को ठीक है सुरेश वोपी को नामित किया गया है प्रस्ण अगला है अहाल ही में कौन 20 वे यानि 20 वे राश्टी पुष्टक मेले की मेजमानी कर रहा है ठीक है तो कौन कर रहा है आपका लखनवर कर रहा है ठीक है आप समस्य हो जागा लखनवर का तो 20 वे राश्टी पुष्टक मेले की मेजमानी लखनाओर कर रहा है लखनाओर किसकी राजधानी है उत्तरपदेश की राजधानी लखनाओर है तो मुख्यमंत्री कोन है योगी आदितनात है ठीक है योगी आदितनात है बात करें यहाँ पे लोकसभा की सीट तो लोकसभा सीट कितनी है 80 seat होती है और राज सवा की seat sorry विधान सवा की जो seat है वो आपका 403 होती है ठीक है तो इसको आप याद रखेंगे प्रस्ट अगला है हाली में Axis Bank ने MS MES के लिए किस platform को launch किया है तो किस को launch किया है Neo Far Business ठीक है Neo Far Business को launch किया है Axis Bank ने MS MES के लिए जो है Neo Far Business launch किया है ठीक है राइट एंसर हो जागा Neo Far Business Question अगला है हाली में 200 कुष्टी चेंपियन 2023 में किस भारती महिला पहलवान ने कास पदक जीता है तो को जीता है अंतिम पंगाल ने जीता है ठीक है राइट एंसर हो जागा अंतिम पंगाल ने जीता है कुष्टी चेंपियन 2023 ठीक है भारती महिला पहलवान है जो कास पदक जीती है अंतिम पंगाल राइट एंसर हो जागा अंतिम पंगाल को कास पदक जीती है ठीक है यह भारती महिला पहलवान है क्वेशन अगला है हाल ही में कहां में पहला आसियान सायुक्त सायन अभ्यास ASEX01N का आयोजन किया जाएगा तो कहां किया जाएगा इंडोनेसिया में किया जाएगा ठीक है इंडोनेसिया में आसियान स्वैंस्तुसान अभ्यास SX-01N का आयोजन किया जाएगा हिंडो नेसिया में तो याद रखेंगे प्रश्न अगला हमारा हाली में किस जानवर को खाद पसु का टैग मिला है तो मिथून जो मिथून जानवर है मिथून जानवर को खाद पसु का टैग मिला है टिक न टैग से भी प्रश्न आपको आते हैं तो इसको आप सारा टैग कर लिजेगा तो यह जो है खाद पसु कि जानुवर को खाद पसु का टैग मिला है तो मिथो जानुवर होता है उस को मिला है ठीका हागे है question हमना फ्रश्ण है हाली में कहां में g 7070 Plus चीन सीखर समिलन का आयोजन किया गया है तो कहां किया गया है क्यूबा में किया गया है क्यूबा में दोस्तों जी सेवेंटी सेवेंटी प्लस चीन सीखर सम्मेरन का आयोजन किया गया है कहां पे क्यूबा में किया गया है ठीक है क्यूश्चन अगला हमारा हाली में इसको पतिष्ठीत एक लब पुरसकार से सम्मानित किया गया है, बहुत important है question, जो पुरसकार होते हैं, अक्सर उससे exam में पुछते ही रहते हैं, तो हाली में किसको 35 एकलब पुरसकार से सम्मानित किया गया है, तो किसको किया गया है, तो right answer हो जाएगा, पलक सर्मा को किया गया है, ठीक है, जो एकलब केंगे फलक सर्माव किया गया है तो आज का लाश क्वेस्टन देख लेते हैं अंतिम प्रस्ट हाली में मल्टिप्लेक्स एसोसेशन ओफ इंडिया ने कब नेशनल सीनेमा डे मनाने की घोसरा की है तो कब की है 13 अक्टूबर को 13 अक्टूबर को मल्टिप्लेक्स एसोसेशन ओफ इंडिया ने नेशनल सीनेमा डे मनाने की घोसरा की है कब 13 अक्टूबर को ठीक है बतशतों तो आज के लिए बस रही तक रहने देते हैं तो वीडियो आपको कैसा लगे है कमेंट बॉक्स माद्धम से जरू 1010 कुएस्टन जो इंपॉर्टेंट बन रहा होता है डेली जो इंपॉर्टेंट बन रहा होता है उसको इस वीडियो के माद्धम से हम आपको कफर कराते हैं तो आप अगर हमारे चैनल पे पहली वार जूदए है तो सस्क्राइब चरूद कर लिज्येगा और खासकर जो ऐले जादा जादा फारवड करिए और हमारे चैनल से नहीं जूरे हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो जिरू सब्सक्राइब कर लें बहुत ही लाब दायक हो गया आपके लिए चैनल क्योंकि एलेक्टिकल और एलेक्टिसियन का सारा क्वेस्टन वीडियो आम आलेटी इस पे और अप्लोड करते ही रहते हैं तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना क्या रखें मस्त रहिए जैन जै बारत